अगर आपको खाना खाने के बाद हर बार पेट में दर्द सूजन गैस या उल्टी जैसे एहसास होता है तो यह एक गंभीर समस्या हो सकती है पेट में दर्द या अपच बिविन कारणों से हो सकता है यह तब होता है जब सरीर में कलेस्ट्रॉल के कारण ब्लट बैसेल्स क्लो भोजन करने के बाद पेट में होने बाले दर्द के कई कारण हो सकते हैं जैसे फूड हाइपर सेंस्टिविटी जब हमारे सरीर में एंजाइम्स की गमी होती है तो यह छोटे कड़ों में भोजन को तोड़ नहीं शकता और इसी के कारण हम भोजन के बाद दर्द महसूस करन इसे फूड हाइपर सेंस्टिविटी यानि खाद अति संबेदन शीलता के रूप में जाना जाता है इससे कब जी दस्त छाले गैस आदी की समस्य हो सकती है फूड एलर्जी एलव खाद अति शंबेदन शीलता की तरह ही है इस सर्थ के तहट हमारे सरीर कुछ खाद पदार् सकता विविन प्रिकार की फूड एलर्जी प्रिचलित हैं जैसे कि डेरी स्टार्ज मसाला यहां तक की अनाज यानि फूड ग्रेन से अलर्जी सिलीक रोग जब हमारा सरीर गुलूटेन को पचानी में असमर्थ होता है तो इसे सिलीक रोग कहते हैं एक तरह का प्रोटीन हो जो जौ राई बेशन सूजी गेहूं आदिखाद पदातों में मौजूद होता है इस चोटीनात को प्रभावित कर सकता है और पाचन को मुस्किल बना शकता है इसे हिसलीक रोग कहा जाता है कबज की समस्या अगर आपको कबज की समस्या है तो आप भयानक पेट दर्द का स सक्षन में लिके बताएगा और ऐसी ही इंफोमेशन के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा